मतलब निगिशी क्रॉस कपलिंग रिएक्शन है। It's like मैं पहले तो इसकी साइकिल बता देता हूँ, जैसे लास्ट क्लास में हमने जैसे ही इनका सबको समराइज किया था वैसे ही अब यहाँ पे इसकी भी देख सकते हैं हम कि कहाँ पे है। एक सेकेंड, सबकी साइकिल सेम सी है, बस उन्होंने क्या किया है, ओनली एक मेटल चेंज किया है और उसके अकॉर्डिंग साइड प्रोडक्ट को उन्होंने क्या किया है कि साइड प्रोडक्ट ना बने, एलिमिनेट किया है। मतलब कि मान लो कि यदि पहले कुमाडा में क्या था कि साइड प्रोडक्ट ज्यादा बन रहे थे, लेकिन अपने पास नेगिसी में साइड प्रोडक्ट थोड़े कम बन रहे हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जो मेटल ली गई वो है कौन सी, जिंक ली गई है। अपने पास जो मेटल है वो कौन सी है, जिंक मेटल है। और जिंक मेटल के साथ आप कोई भी मतलब मेटल के कोई भी कैटलिस्ट ले सकते हो। जैसे लाइक यहाँ पे हमने निकल के भी ले सकते हैं, यहाँ पे एल्यूमिनियम के ले सकते हैं और अपने यहाँ पे पैलेडियम के भी ले सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। सेम वैसे ही जैसे हमने लास्ट टाइम साइकिल ड्रॉ की थी वैसे ही अब यहाँ पे हुआ है कि पहले स्टार्टिंग में Oxidative addition हुआ है। Oxidative addition होने के बाद में जो ये आई है मतलब हेलोजन ग्रुप है वो किस किससे ट्रांसफर हो जाएगा, दूसरा कोई अपने पास आएगा जैसे जिंक से, जिंक से मतलब बाइंड अपने पास जो सबस्ट्रेट है वो आएगा और वो यहाँ पे इसको निकाल देगा, इन दोनों को निकाल देगा, ये मेरे पास ये फॉर्म हो जाएगा। अब क्या होगा कि दोनों एक दूसरे के अभी एंटी है तो फिर आइसोमराइज होगा तो ये दोनों किसमें आ जाएँगे, सेम साइड आ जाएँगे, और सेम साइड आने के बाद में अपने पास at the end reductive elimination हो जाएगा। तो ये साइकिल सभी में कॉमन है, एक तरह से मेरे पास Oxidative addition, फिर trans-metalation होगा, isomerization है, reductive elimination, ठीक है। लेकिन देखना क्या है, क्या है कि अपने पास मतलब प्रोडक्ट किस हिसाब से बन रहे हैं मेरे पास, ये हमें देखना है, ठीक। तो अब देखो एक सेकेंड, हाँ ये हो गया। अब मैंने एक चीज और लास्ट क्लास में बन-, बताना भूल गया था मैं कि मेरे पास मैंने डायरेक्ट ही बोला था कि reductive elimination होगा। Reductive elimination में मेरे पास ये वाले प्रोडक्ट बन रहे थे, ये बन गया, ये यदि इस साइकिल से स्टार्ट होता है तो ये बन गया, मतलब रिएक्शन ये है मेरे पास, साइकिल्स मतलब सेम ही है सारी, मैंने ओनली सबस्ट्रेट चेंज किया कि R dash X equal to मेरे पास ये रहा और are to equal to ये रहा, तो मेरे पास प्रोडक्ट क्या बन रहे हैं। लेकिन इनके अंदर और भी प्रोडक्ट बनते हैं, कौन कौन से, बीटा हाइड्राइड एलिमिनेशन भी हो सकता है जिसके अंदर मेरे पास क्या हो, डबल बॉन्ड फॉर्म हो सकता है वहां पे, ठीक है। तो ये जो बीटा हाइड्राइड एलिमिनेशन है ये मेरे पास किसमें आया था, नेट 2019 में आया था मेरे पास, मैं आपको वो करवा दूँगा। तो इसका मतलब मेरे पास कौन कौन से प्रोडक्ट बन सकते हैं, लास्ट में जब at the end product form होगा तो उसके अंदर reductive elimination भी हो सकता है मेरे पास, बीटा हाइड्राइड एलिमिनेशन भी हो सकता है, और यदि मेरे पास कोई यदि एसिडिक प्रोटॉन से रिलेटेड कुछ दे रखा है तो वो क्या होगा कि प्रोटोनेट होके मेरे पास जैसे ही डबल बॉन्ड हुआ तो H plus देखिए ये मेरे पास सिंगल बॉन्ड में भी मेरे पास चेंज हो सकता है, ठीक है।
कोई दिक्कत? तो यहाँ पे ये समराइज किया गया है कि मेरे पास तीन टाइप के प्रोडक्ट बन सकते हैं और मैं आपको बताऊँगा कि कहाँ कौन कौन से वाले प्रोडक्ट बनने वाले हैं। अब देखो यदि इसकी जो अपने पास अब इसके अंदर क्या होगा कि यहाँ पे ये are to M है और इसके अंदर are to M Y है, तो मेरे पास जैसे कुमाडा में तो मेरे पास मैग्नीशियम था, लेकिन आज हम पढ़ रहे हैं कौन सी जिंक, वो जेड एन मेरे पास यहाँ पे मेटल रहेगा और उसके अंदर कौन सा रहेगा, नेगेसी कपलिंग रहेगी, उसको नेगेसी कपलिंग बोलेंगे, ठीक। अब देखो ये मेरे पास जनरल मैकेनिज्म है, जनरल मैकेनिज्म है मेरे पास यहाँ पे, तो हम देख सकते हैं क्या है, सेम वैसे ही प्रोसीजर है अपने पास। यहाँ पे बी आर है अपने पास, यहाँ पे मेरे पास जिंक वाला ये सिस्टम है और यहाँ पे क्या होगा, इन द प्रेजेंस ऑफ आपके पास कोई कैटलिस्ट रहेगा तो ये आर और जो यहाँ पे जो सेकंड वाला सबस्ट्रेट है ये दोनों क्या हो जाएँगे मेरे पास, बाइंड हो जाएँगे, ठीक है। मतलब सभी में ये फंक्शनल ग्रुप लगे हुए हैं, यहाँ पे कोई मान लो कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या न्यूक्लियोफिलिक ग्रुप्स लगे हुए हैं तो उनकी कोई हमें केयर नहीं करना। पहले देखो जैसे कुमाडा में तो क्या था कि मेरे पास ओ एच डायरेक्ट दे दिया सिंगल और नॉर्मल पे वहाँ पे रिएक्शन नहीं होती थी, लेकिन इनके केस इसमें के, इसके केस में क्या होता है, निगेसी में सारी रिएक्शन प्रोसीड होती है और अच्छी यील्ड भी मिलती है यहाँ पे, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा कि आर वन को इधर से लेना है और यदि मैं इसको are to दे दूं, इसको are to दे दूं तो इन दोनों को हमें कंबाइन करके आर वन और, और are to के बीच में बॉन्ड फॉर्म कर देना है। बात यह है कि जो अपने पास यहाँ पे ये हुआ, ये बना है, मतलब जो मतलब अपने पास ये क्या बोलते हैं निगिसी का जो reagent बना है वो कैसे बना है उसकी प्रिपरेशन देखें हम तो हम देख सकते हैं यहाँ पे मैंने टाइम बचाने के लिए मैंने इसको डायरेक्ट पेस्ट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि मेरे इसमें अब क्या है कि ये सब मैटर करता है मेरे पास कि इसके ओनली जेड एन एक्स है मेरे पास तो ये बना, लेकिन यदि मैंने मिक्स मेटल ले लिया तो मेरे पास कुछ ऐसा बना है, ठीक है। और लास्ट में एट द एंड में यदि इसकी बात करूँ तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपने पास कि मेरे पास मैग्नीशियम ले लिया और Z N C L two ले लिया तो मेरे पास ये वाला बनेगा। अब ये क्या रोल करे, क्या रोल जनरेट करेगा वो सबसे ज्यादा मैटर करेगा मेरे पास, ठीक है। ये क्यों करेगा वो मैं आपको बताऊँगा अभी लास्ट में कि मेरे पास दो फंक्शनल ग्रुप आ गए, एज लाइक मेरे पास एल्डिहाइड और क्लोरीन आ गया, इन दोनों में से कौन सा रिएक्ट करेगा। मेरे को पता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम हम जितनी भी है, मतलब Metal Based name reaction पढ़ते हैं वो हेलोजन मतलब aryl halide हुआ, एल्काइल हेलाइड हुआ, इनकी ही बात करते हैं, वहाँ पे उन्हीं को क्या करते हैं हम मतलब हेलाइड ग्रुप को रिमूव करते हैं। बट हम अदर फंक्शनल ग्रुप को भी हम वहाँ पे क्या कर सकते हैं, रिडक्शन कर सकते हैं उनका। लास्ट में अभी मैं एग्जांपल्स लिखूँगा तब आपको सब समझ में आ जाएगा।
मेरे पास ये रिएक्शन है। अब हम देखो ये तो सबको नॉर्मल तो पता ही है कि मेरे पास ओनली होगा क्या। मेरे पास यहाँ पे यदि जनरल मैकेनिज्म को देखा तो बी आर निकल गया, आर वन और आर टू कंबाइंड होकर आर वन मतलब ये वाला फॉर्म कर लिया, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म कर लिया। लेकिन एग्जाम में ऐसा तो पूछा जाएगा नहीं, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि कंपटीशन वाले कि मेरे पास दो फंक्शनल ग्रुप रहेंगे एज लाइक इसके, मेरे पास यहाँ पे क्या है, दो फंक्शनल ग्रुप है। अब इन दोनों फंक्शनल ग्रुप में से कौन सा वाला एलिमिनेट होगा वो सबसे ज्यादा मैटर करेगा मेरे पास यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अंदर कौन सा वाला एलिमिनेट करेगा आप बताओ, मतलब बहुत इजी है ये तो, कोई वो वो बात नहीं है, बड़ी बात नहीं है, आप बता सकते हो आराम से। भाई मेरे पास क्या है कि यहाँ पे बी आर भी है, यहाँ पे बी आर है और यहाँ पे सी एल है, और मेरे पास यहाँ पे ये क्या होगा, देखो इसके पास दो ही पॉसिबिलिटीज थी मेरे पास प्रोडक्ट बनने की। हाँ, और दूसरी बात अब इसमें है ना, मैंने यहाँ पे वो नहीं लिखा है, क्या बोलते हैं, बीच में मैंने कैटलिस्ट नहीं लिखा है। कैटलिस्ट आप एज्यूम कर लेना, या तो मेरे पास किसका रहेगा, पैलेडियम का रहेगा, और या फिर मेरे पास कोई अदर हमने जो मेटल्स देखे हैं उनके कैटलिस्ट है। लाइक मैं ओनली सबस्ट्रेट सबस्ट्रेट लिख रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे अपने पास कैटलिस्ट है जो यूज में लिए जा सकते हैं यहाँ पे, ठीक। तो अब देखो इसके अंदर मेरे पास दो पॉसिबिलिटीज थी प्रोडक्ट बनने की। मेरे पास या तो क्या हो कि मेरे पास बी आर रिमूव हो जाए, बी आर रिमूव होगा तो मेरे पास फाइनल प्रोडक्ट कुछ ये ये बनेगा, सी एल इधर आएगा, एन एच टू इधर आएगा, और मेरे पास C double one O O E T इधर आएगा। या फिर मेरे पास जो प्रोडक्ट बने उसके अंदर क्या हो कि अब के बाद सी एल निकल जाए। जब सी एल निकलेगा मेरे पास तो मैं बोल सकता हूँ कि एन एच टू मेरे पास इधर आ जाए और यहाँ पे क्या आ जाए मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास ये आ जाए, क्या बी आर आ जाए, और यहाँ पे C double bond O E T आ जाए। तो अब हमने देखो वहां पे भी ये देखा था कि मेरे पास कौन सा ज्यादा अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो सेम केस इसमें भी हमें यही देखना है कि मेरे पास लिविंग ग्रुप कौन सा वाला है, ठीक है। हमें पता है कि बी आर अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो जो मेजर प्रोडक्ट बनता है तो मेजर प्रोडक्ट ये बनता है और माइनर प्रोडक्ट ये बनता है, ठीक है भाई। आगे मूव करें,
Yes sir.
Okay. अब देखो, अब ये है कि मैंने मैंने क्या लिया है, इंडोल सब्सटीट्यूटेड इंडोल लिया है, और इसके अंदर मैंने तीन डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सबस्ट्रेट वो जो कंबाइन करने वाले हैं वो लिए हैं यहाँ पे। एज लाइक पहले की बात करूं मैं तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ होना कुछ नहीं है, बस हमें इस ग्रुप को यहाँ पे अटैच करना है, इस ग्रुप को यहाँ पे अटैच करना है, ठीक है। अब अटैच कर दिया तो ये वाला प्रोडक्ट बना, इधर देखा तो इस वाले ग्रुप को अटैच किया तो ये वाला प्रोडक्ट बन गया, इस वाले ग्रुप को अटैच किया तो ये वाला प्रोडक्ट बन गया। लेकिन बात यह है कि इन तीनों में से यदि आपसे पूछा जाए कि कौन सी रिएक्शन फास्ट जाएगी और कौन सी रिएक्शन स्लो जाएगी, तो इसके लिए उन्होंने क्या किया है, यहाँ पे मतलब रेट चेक की गई है। रेट चेक की गई मतलब मान लो कि ये ये मेरे पास कोई फंक्शनल ग्रुप वन था, ये फंक्शनल ग्रुप सेकंड था के वन और के टू के बीच में उन्होंने रेशियो कैलकुलेट किया। तो जो रेशियो कैलकुलेट किया गया मतलब रेशियो जो इनके बीच में रेशियो कैलकुलेट किया गया, उसमें ऑब्जर्व किया गया है कि फंक्शनल ग्रुप जितने भी लगे हुए हैं उनको इंडक्टिव इफेक्ट उनका कंसिडर करना है। एज लाइक मेरे पास ये लिस्ट है, ठीक है, यहाँ पे सबसे बेस्ट अपने पास तो ये है, इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा है अपने पास। क्या है, इसकी रिएक्टिविटी मेरे पास सबसे ज्यादा है। और सबसे स्लो जो रिएक्टिविटी है, जो सबसे स्लो रिएक्टिविटी है वो किसकी है अपने पास, यदि मैं पैरा पे मिथोक्सी ग्रुप लगा दूं यहाँ पे, तो ये सबसे मेरे पास लेस रिएक्टिव है, ये सबसे क्या है, लेस रिएक्टिव है। और यदि ये ही ग्रुप में मतलब मान लो कि मैंने यहाँ पे ये अलग-अलग कंपैरिजन करके लिखा है, तो एग्जाम में यदि आपसे कंपैरिजन पूछा जाए कि कौन सा वाला मेरे पास है मतलब बेटर जाएगा, मतलब फास्ट जाएगा, तो मेरे पास मैं बोल सकता हूँ कि ये वाला मेरे पास सबसे फास्ट है और वो लास्ट वाला स्लो है, ठीक है। ये बोल सकता हूँ कि मोर रिएक्टिव है मेरे पास। और इसका जो कंक्लूजन है वो है मेरे पास क्या कि ये किस पे डिपेंड करता है यहाँ पे, मतलब मीजोमेरिक, सॉरी यहाँ पे मीजोमेरिक इफेक्ट है ना सबसे ज्यादा। मैंने क्या बोला था पहले, क्या बोला था मैंने, इंडक्टिव बोला था क्या, सॉरी उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि मीजोमेरिक इफेक्ट है ना वो प्ले रोल करता है नेगेटिव कपलिंग में, ठीक है। और यदि इनका देखा जाए तो मेरे पास कुछ ये ऑर्डर है मतलब फंक्शनल ग्रुप का, यदि समराइज किया जाए तो ये वाला मेरे पास क्या है, वो है ऑर्डर है। तो इसमें देख सकते हैं सी एन वाला सबसे ज्यादा था अपने पास और ओ एम ई वाला मेरे पास सबसे कम था, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला ओ एम ई वाला कम है और ऊपर देखा ही था हमने कि सब वो जो सी एन वाला है उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा थी। अभी आपके जो एग्जाम है मतलब जो सिलेबस है उसके अंदर एक नया टॉपिक ऐड हुआ है हेमल्ट इक्वेशन वाला, ठीक है। अब उसके अंदर देखो यदि इसका जो नेगेसी कपलिंग रिएक्शन का यदि हेमल्ट वो यदि ड्रॉ किया जाए, हेमल्ट डायग्राम ड्रॉ किया जाए कि मेरे पास सिग्मा की वैल्यू पॉजिटिव कहाँ आएगी और नेगेटिव कहाँ आएगी, तो ये ऑब्जर्व किया गया है कि मेरे पास यहाँ पे इन तीनों के लिए तो मेरे पास क्या रहेगा कि लेस देन वन रहेगा, मतलब लेस देन वन क्या मतलब जीरो पॉइंट वन से नीचे रहेगा, मतलब बोल सकते हैं कि ओ एम ई में तो मेरे पास नेगेटिव ही चला जाएगा। और यहाँ पे इन दोनों के बीच में देखा जाए तो ये ओनली मैं बोल सकता हूँ कि नियर जीरो है मेरे पास, ठीक है, फ्लोरीन और हाइड्रोजन के केस। लेकिन आपके पास इलेक्ट्रॉन यदि वो है मेरे पास विड्रॉइंग ग्रुप है, एज लाइक मेरे पास क्लोरीन हुआ, सी एफ थ्री हुआ, C double bond O eighty और सी एन हुआ, तो इनके केस में जो सिग्मा पेरा पे पेरा सब्सटीट्यूटेड है ये सब, तो इनके लिए मेरे पास रो की वैल्यू क्या आ रही है, पॉजिटिव आ रही है। अब बात यह है कि सर फ्लोरीन भी तो मेरे पास इलेक्ट्रॉन क्या है, विड्रॉइंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, लेकिन इसका मेरे पास कम इफ़ेक्ट क्यों है? तो देखो यहाँ पे अभी हमने क्या लिखा कि मीजोमेरिक इफ़ेक्ट ज़्यादा प्ले रोल कर रहा है। अब इसमें हो क्या रहा है कि फ्लोरीन क्या है? हमें पता है कि ये सब चीज़ें हम किसके बीच में कंसिडर कर रहे हैं? एज लाइक मेरे पास aryl halide हुआ एल्काइल हेलाइड हुआ, ये हुआ। तो जो इस इस कार्बन मतलब यहाँ पे क्या है sp2 carbon है, और यहाँ पे फ्लोरीन के जो ये लोन पेयर है, उन दोनों के बीच में क्या देखा जा रहा है यहाँ पे? बैक बॉन्डिंग देखी जा रही है। और यहाँ पे बैक बॉन्डिंग देख रहे हैं तो हम कौन सा वो ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहे हैं? Two P two P participate कर रहे हैं। इसकी वजह से मेरे पास, इसके लोन पेयर मेरे पास क्या है? मतलब इजीली पार्टिसिपेट ले रहे हैं। ठीक है? तो यहाँ पे इसका इफ़ेक्ट कम हो गया एज कंपेयर टू मेरे पास क्लोरीन। मतलब मैं बोलूँ कि यदि आपके पास फ्लोरीन है और ये आपके पास क्या है? क्लोरीन है, इन दोनों में से यदि ऑक्सी सॉरी यहाँ पे यदि लोन पेयर पार्टिसिपेट करवाओ आप तो किसके लोन पेयर बेटर पार्टिसिपेट करेंगे? फ्लोरीन वाले बेटर पार्टिसिपेट करेंगे। क्यों करेंगे वो? मेरे पास टू पी टू पी की वजह से। समझ आ रहा है ये कंसेप्ट आपको?
हाँ सर।
ठीक है। यदि कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ लेना आप। ये है मेरे पास इसका हेमल्ट इक्वेशन हेमल्ट वो डायग्राम है जब पेरा सब्सटीट्यूटेड है। लेकिन यही केस यदि मेरे पास ऑर्थो वो सॉरी मेटा सब्सटीट्यूटेड है मेरे पास मेटा सब्सटीट्यूटेड है तो अब मेटा में क्या होगा मेरे पास? इंडक्टिव इफ़ेक्ट लगेगा। जब इंडक्टिव इफ़ेक्ट लगेगा वहाँ पे तो मेरे पास क्या होगा कि हम देख सकते हैं यहाँ पे कि सभी ओनली हाइड्रोजन तो मेरे पास ज़ीरो पे है, बाकी सारे जितने भी अभी हम फंक्शनल ग्रुप देख रहे थे अपसाइड उनके रो की वैल्यू क्या है मेरे पास? सबकी ही पॉजिटिव है। लेकिन सबसे मैक्सिमम किसकी है अपने पास? सी एन की सबसे मैक्सिमम है यहाँ पे। ठीक है? तो अब वही वही बात है कि मेरे पास यहाँ पे क्या होगा कि सपोज़ करो कि मेरे पास ओनली यहाँ पे कोई यहाँ पे आर वन लगा हुआ है और यहाँ पे मेरे पास क्या है कोई अपने पास जैसे ओ एम ई वगैरह ये हुआ, ठीक है? तो मेरे को पता है कि पेरा सब्सटीट्यूटेड रहेगा ये सब चीज़ें। ओ एम ई यहाँ पे रहा और यहाँ पे कोई मान लो कि आर ग्रुप लगा पेरा सब्सटीट्यूटेड हुआ तो हमें पता है कि ये डायरेक्ट क्या करता है इस ग्रुप के लिए मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करता है। लेकिन यही सेम केस यदि मेरे पास मेटा पे रहा तो मेरे को पता है कि इंडक्टिव की वजह से क्या करता है मेरे पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ़ खींचता है मेरे पास। ये सबको पता है ना, मेटा और ऑर्थो पेरा सबको पता है ये चीज़ें, ठीक है? तो इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। बाकी यदि फिर भी आपको डाउट हो कि सर इसके अंदर ऐसा ही क्यों हुआ तो मेरे से बता देना मेरे को, ठीक? तो हमें पता है कि मेटा वाले के लिए मेरे पास क्या आ रहा है, सिग्मा की वैल्यू सब सबके लिए पॉजिटिव आ रही है, हाइड्रोजन के लिए ज़ीरो है। जबकि यदि मैं यहाँ पे यही सब्सटीट्यूट ग्रुप यहाँ पे पेरा पे लगा देता हूँ तो पेरा डायरेक्टिंग इफ़ेक्ट होगा वहाँ पे, तो ओ एम ई फ्लोरीन और हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग में बोल सकता हूँ कि यहाँ पे फ्लोरीन भी मेरे पास नेगेटिव में ही जा रहा है, हाइड्रोजन को यदि मैं यहाँ पे वो लूँ ज़ीरो पर रखूँ तो मेरे पास फ्लोरीन भी नेगेटिव है, ओ एम ई भी नेगेटिव है, लेकिन C L C F three और बाकी फंक्शनल ग्रुप का उनका जो रो वैल्यू है वो क्या है, पॉजिटिव है।
ठीक, अब देखो, अब हम क्वेश्चंस कर लेते हैं, एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे देखो आपके पास दो पॉसिबिलिटीज है, मतलब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे, मतलब देखा जाए तो इसको यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज है। एक तो मेरे पास क्या है, एल्डिहाइड ग्रुप लगा हुआ है और एक क्लोरीन लगा हुआ है। जो जितने भी Metal Based नेम रिएक्शन होती है, सुनो, जितनी भी Metal Based नेम रिएक्शन होती है वो एल्काइल हेलाइड या aryl halide की ही बात करते आते हैं वहाँ पे। लेकिन बात यह है कि मेरे पास इसके अंदर ये वाला रिएक्ट करेगा या ये वाला रिएक्ट करेगा। तो मैंने आपको क्या बोला था कि मेरे पास जो बनने वाला कॉम्प्लेक्स है, एज लाइक ये बना जेड एन एक्स बना मेरे पास, यदि ये मिक्स हेलाइड से बनता है किसके, मैग्नीशियम से, जैसे मैंने ऊपर यहाँ पे प्रिपरेशन में दिखाया है आपको, यहाँ पे एक सेकंड में आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ वापस से, कहाँ है, जैसे हम जो लास्ट वाला था अपने पास जिसकी प्रिपरेशन देख रहे थे हम, यहाँ पे इसकी कहाँ गया, हाँ यहाँ पे ये मेरे पास क्या है, मिक्स हेलाइड है, ठीक है, जेड एन बी आर है मेरे पास। ऐसे ही यहाँ पे इसकी बात करूँ तो ये भी अपने पास जेड एन एम जी यहाँ पे आएगा, M G L I C L आएगा। तो इन मिक्स हेलाइड में होता क्या है, जैसे इसमें Z N L I C L आया, तो इनमें होता क्या है, इनमें एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है। तो ट्रांजिशन स्टेट बन के वहाँ पे क्या होता है कि जो अदर फंक्शनल ग्रुप होते हैं वो भी अपने पास एक्टिव हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो लास्ट वाला अभी जो मैं क्वेश्चन दिखा रहा था आपको, इसके अंदर यदि normal condition as like only मेरे पास जेड एन एक्स है, मेरे पास कोई भी मेटल पार्टिसिपेट नहीं करी इनमें से, ओनली मेरे पास अपसाइड वाला ही है, मेरे पास एम जी ये वाला पार्टिसिपेट नहीं करा, मतलब मिक्स हेलाइड नहीं बनाई, मिक्स हेलाइड मेटल वाला कॉम्प्लेक्स नहीं बना, तो आपको पता है कि कौन सा वाला रिप्लेस होगा यहाँ पे, मेरे पास सी एल रिप्लेस हो जाएगा। जब सी एल रिप्लेस हो जाए, सॉरी सी एल रिप्लेस हो जाएगा तो प्रोडक्ट ये बन जाएगा। बट सेम केस यदि आपके पास जो ये बन रहा है जेड एन एक्स वाला जो कम, वो मिक्स हेलाइड बन रहा है मेरे पास, वो मान लो कि ये बन जाए मेरे पास, कि मेरे पास ये इसकी बात करूँ मैं यहाँ पे, ये क्या बन जाएगा मेरे पास Z N X M G C L two और एल आई सी एल, मेरे पास ये वाला बन जाए, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा कि मेरे पास जो ये वाला फंक्शनल ग्रुप है आपका, not only this one, other functional group भी रहे पाई से पाई बॉन्ड वाले, वो भी मेरे पास रिड्यूस हो जाएँगे। तो इसके अंदर जो रिडक्शन होगा, जो ये नेगेटिव चार्ज होगा, वो कहाँ पे अटैक करेगा, अब की बार इस फ-, इस पे अटैक करेगा और वहाँ पे कौन सा वाला प्रोडक्ट बन जाएगा मेरे पास है, यहाँ पे मेरे पास ये सी एल है और यहाँ पे ओ एच लग जाएगा और यहाँ पे ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। ये कब बनेगा? जब मेरे पास क्या होगा, MgCl और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वो वाला बनेगा, क्या बोल सकते हैं, ऑर्गेनोजिंक, ऑर्गेनोजिंक reagent बनेंगे, तभी मेरे पास इसका रिडक्शन होगा। अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन में जैसे ओनली जिंक का रहा मेरे पास, तो Metal Based name reaction में हम हेलोजन को रिमूव करते हैं। समझ आ रहा है आप सभी को? मैं अब इसकी, अब ये देखो इसकी ट्रांजिशन स्टेट में आपको बना के बताता हूँ कि ऐसा हुआ क्यों है। पहले तो मैं इसकी और ये जो है ये वाला ये एग्जांपल है ना, मैं अभी थोड़ी देर में करवाने वाला हूँ। पहले उसकी ट्रांजिशन स्टेट हम मैं बता देता हूँ कि क्या होता क्या है कि मेरे पास कैसे प्रोडक्ट बनता है। तो यदि Mg का मेरे पास कॉम्प्लेक्स आया तो क्या होगा मेरे पास कि जैसे आर वन इधर था, आर वन मेरे पास इधर था, ठीक है, जेड एन इधर रहा, सी एल मेरे पास इधर रहेगा, आयोडीन इधर रहा, ऐसे ही एम जी आया मेरे पास, सी एल है, सी एल है और मेरे पास एल आई है, ठीक है, तीन मेटल आ गए मेरे पास। और यदि आप यहाँ पे कोई कार्बोनिल ग्रुप ऐड करते हो तो यहाँ पे as like Zimmermann transition state ही बनता है। और वो कैसे बनता है मेरे पास, सी एल इधर रहेगा, एम जी इधर आया मेरे पास, ऑक्सीजन इधर है, ठीक है, और मेरे पास इधर से फिर से जेड एन आया इधर, और मेरे पास बोल सकता हूँ कि ये सेकेंड वाला आर ग्रुप है, यहाँ पे मेरे पास क्या था, ये यहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पे ये कार्बन है और यहाँ पे ये आर थ्री है और यहाँ पे मेरे पास क्या रहेगा, are to रहेगा, ठीक। बाकी जेड एन से मेरे पास क्या रहेगा, यहाँ पे अटैच आई रहेगा, सी एल इधर है मेरे पास, और मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे भी फिर से मेरे पास एक ये वाली ट्रांजिशन स्टेट मेरे पास है, कुछ ये ऐसे बन जाएगी। यहाँ पे सी एल था, यहाँ पे एल आई है और यहाँ पे मेरे पास कुछ ये ऐसा बन गया। मतलब मेरे पास दो सिक्स में दो वो बन गई सिक्स मेंबर की। यहाँ पे ये इससे चिलेट नहीं करके किससे चिलेट कर रहा है, ये इससे चिलेट कर रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर ये वाली ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, तो ऑब्वियसली बात है कि मेरे पास यहाँ पे इस सेंटर को क्या हो रहा होगा, इलेक्ट्रोफिलिसिटी इंक्रीज हो रही होगी यहाँ पे सिलेक्शन की वजह से। इलेक्ट्रोफिलिसिटी इंक्रीज हुआ तो मेरे पास ये किसमें चेंज हो जाएगा, ये एल्कोहल में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनल जो प्रोडक्ट बनेगा उसमें बोल सकता हूँ कि ओ एच आ गया इधर, इधर आर थ्री, इधर आर आ गया और यहाँ पे मेरे पास are to आ गया, ठीक है। समझ आ रहा है आपको?
हाँ सर।
तो हुआ क्या मेरे पास कि यदि आपके पास एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनो जिंक मेरे पास वो बनता है, क्या बोलते हैं मतलब या reagent बनता है, तो मेरे पास यहाँ पे एल्कोहल का भी रिडक्शन हो जाएगा। अदर एज लाइक यदि मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछूँ यहाँ पे कि मान लो कि मेरे पास ये है, क्या है, मान स्टार्टिंग में आपको ये दे दे, देखो वो जो अपने पास क्या बोल सकता हूँ मैं, कैटलिस्ट है तो कैटलिस्ट तो है ही, सभी में है, कैटलिस्ट बहुत सारे हैं तो उनको तो अपने हम कंसिडर करके चल रहे हैं कि कैटलिस्ट दे रखा है। लेकिन आपको मान लो कि ये दे दे कि जेड एन आई दे दे, यहाँ पे ओनली जेड एन आई दे दिया आपको, सी एफ थ्री आपको यहाँ पे दे दिया प्लस, और आपको क्या दे दिया यहाँ पे, ये दे दिया। ध्यान से देखना, ये एग्जाम्पल अच्छा है, एग्जाम्पल है, यहाँ पे आपसे ये दे दिया, यहाँ पे सी एल। अब आपसे पूछा जाए कि प्रोडक्ट क्या बनेगा, कोई मेरे को बता सकता है? चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वन टू एंड थ्री, तीन पोजीशंस है मेरे पास, कौन से वाले पोजीशन पे अटैक करेगा, कोई आइडिया? नो? कुछ तो बोलो, कोई तो बोलो।
सर थर्ड पोजीशन पे अटैक करेगा क्या?
नहीं, देखो सुनो, अब देखो, अब यहाँ पे ये क्लोरीन है और क्लोरीन के पास में मान लो कि ये वाला ग्रुप है मेरे पास, ठीक है, तो यहाँ पे देखो जो कार्बोनिल का इफेक्ट है, जो कार्बोनिल का इफेक्ट है इसके करस्पॉन्डिंग ऑर्थो है, इसके कोरस्पॉन्डिंग पेरा है।
क्योंकि
तो अब यदि मैं इसके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की बात करूँ, तो इस क्लोरीन की बात करूँ मैं, तो इसके लिए तो मेरे पास पेरा से वो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह काम कर रहा है। लेकिन यदि इस क्लोरीन की बात करूँ मैं, तो यहाँ पे इसके जो इसकी इलेक्ट्रॉन वो क्या बोल सकता हूँ, इलेक्ट्रोफिलिसिटी है, वो ज्यादा इंक्रीज कर रहा होगा अपने पास कार्बोनिल ग्रुप, तो इसके अंदर जो रिप्लेस होगा तो वो मेरे पास कौन से वाले पे होगा, फर्स्ट वाला क्लोरीन रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन सेम चीज यदि आपको, सेम चीज यदि आपको इसके साथ करवाई जाए, मेरे पास कौन सा है कि मेरे पास जेड एन है इधर, C L, M G C L two और एल आई सी एल, मतलब मेरे पास मिक्स हैलाइड कॉम्प्लेक्स है मेरे पास, ऑर्गेनो जिंक reagent है मेरे पास, सी एफ थ्री इधर दे रखा है, तो ये, ये दे रखा है, और आपको बोला जाए कि अब मेरे पास ये वाला है, ये सी एल है और यहाँ पे सी एल है। अब आपसे पूछा जाए कि प्रोडक्ट क्या बनेगा, यदि फर्स्ट ये है, सेकंड ये है और थर्ड ये है, तो आपके पास कहाँ अटैक होगा? अब
सेकंड में सर कार्बोनाइल।
से-, सेकंड पोजीशन पे अटैक होगा अब की बार, और किसमें चेंज हो जाएगा, वो अपने पास एल्कोहल में चेंज हो जाएगा।
ठीक है भाई, एल्कोहल में वो क्या हो जाएगा अपने पास चेंज हो जाएगा। कोई डाउट है किसी को?
No sir.
अब ठीक है, इतना तो हो गया। अब इसमें यदि आपको डाउट नहीं आया तो मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछ लेता हूँ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मतलब एग्जाम में पूछने लायक है कि कैसे, मतलब क्या है क्या है। यदि आपसे क्वेश्चन दे दिया जाए कि आपको ये है मेरे पास, यहाँ पे जेड एन है, बी आर है, M G C L two है और एल आई सी एल, और आपको ये वाला एग्जाम्पल दे रखे, इसके साथ रिएक्शन करवा रखी है यहाँ पे। मान लो कि मैंने यहाँ पे सी एन लिख दिया और आपके पास रिएक्शन करवाई है इससे, तो कोई मेरे को फाइनल प्रोडक्ट बना के बता सकता है कि क्या फाइनल प्रोडक्ट बनेगा? मेरे को पता है कि ये वाला क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, रिड्यूस हुआ तो मेरे पास मैं बोलूँगा कि पहले तो मेरे पास क्या हो जाएगा, जब इसके प्रोडक्ट की बात करूँ मैं तो मेरे पास क्या हो जाएगा स्टार्टिंग, मतलब पहले स्टेप में ये सी एन है और यहाँ पे ये ओ एच आ गया, यहाँ पे क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। अब देखो ये कितने हैं मेरे पास, वन टू थ्री, ठीक है, तीन कार्बन के स्केलेटन है, ये मैंने तीन कार्बन के स्केलेटन ड्रॉ किए है और यहाँ पे मेरे पास C double bond O E T लगा रखा है। ये वाला मेरे पास फाइनल प्रोडक्ट बनेगा या नहीं बनेगा, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ। क्या एग्जाम में यदि आपके पास ये क्वेश्चन आए तो आप क्या यहीं पे फाइनल प्रोडक्ट ड्रॉ करके आ जाओगे?
सर यहाँ पे इंटरनल न्यूक्लियोफिलिक अटैक होगा क्या इसके बाद?
हाँ एग्जैक्ट। यहाँ पे क्या होगा कि मेरे पास यहाँ पे ये न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, और यहाँ पे ये वाला सेंटर क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, तो यहाँ पे इंटरनल अटैक होगा यहाँ पे, और इंटरनल अटैक होगा आपके, तो यहाँ पे आप इसको यदि ओपन करके लिखोगे आप तो देखो ये, हाँ सभी चीजें आपको कंडीशंस देखनी है कि मेरे पास क्या पॉसिबिलिटीज है क्या नहीं है। यहाँ पे OH बना, और OH के बनने के बाद में ये इस पे अटैक करेगा, ये इधर मूव करेगा, ये इधर मूव करेगा, OET निकल जाएगा, क्योंकि अपने पास मेटल्स ले रहे हैं तो यहाँ पे एसिडिक की बात करते हैं, मतलब जो भी जितने भी मेटल्स की रिएक्शन करवाते हैं वो बेसिक मीडियम में नहीं करवा के हम एसिडिक मीडियम में ही करवाते हैं। आप ये देखो, तो इसके लिए मेरे पास मैं बोल सकता हूँ कि OET निकल जाएगा यहाँ पे, और फाइनल जो प्रोडक्ट आपको जो एग्जाम में बनाना था वो कौन सा बनाना था यहाँ पे कि O मेरे पास यहाँ पे आ जाए, O मेरे पास इधर आ जाए और ये सिक्स मेंबर की रिंग बन जाए, और मेरे पास कहाँ पे अटैक करा है इसने, या इस पे अटैक करा तो सी डबल बॉन्ड ओ इधर आ जाए। ठीक है, यही बन रहा है ना, हाँ ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा इसका। कोई डाउट है किसी को इसमें?
No sir.
ऐसे ही यदि मैं आपके पास यहाँ पे सामने यदि ये रखूं, पहले तो मैं उस क्वेश्चन को वहाँ पे सॉल्व करवा देता हूँ कि जो एग्जाम में पूछा गया है उसको पहले उसकी बात करते हैं, फिर बाकी और क्वेश्चंस भी मैं यहाँ पे करवा दूंगा। कहाँ गया, हाँ इसमें देखो, इसमें आपसे यहाँ पे देखा जाए तो बहुत इजी है। मतलब मेरे पास ये रहा आईडी, यहाँ पे आई को निकाला और ये वाला ग्रुप लगा दिया मेरे पास, ये वाला ग्रुप लगा दिया, ये अटैच हो गया। लेकिन एग्जाम में आपसे ये नहीं पूछा गया। एग्जाम से, एग्जाम में क्या किया गया कि ये जो ये वाला था ये आपसे बनवाया गया है। बनवाया कैसे गया है मैं बताता हूँ आपको कि मेरे पास एक सेकंड में डिफरेंट कलर यहाँ पे यूज में ले लेता हूँ। ये है मान लो आपसे दिया, आपको दिया गया कि ये मेरे पास कुछ ये ऐसा था और यहाँ पे ये था। अब आपको पता है कि यदि आई टू की रिएक्शन करवाई जाए यहाँ पे तो क्या होगा, आई टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, आई टू हुआ चाहे बी are to हुआ, कुछ भी हुआ ऐसे। यहाँ पे आई लिखा है तो मैंने इसीलिए आई टू लिखा है। तो क्या होगा मेरे पास आई, यहाँ पे आई का क्या हो जाएगा,
Three member transition state.
हाँ मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, इंसर्शन हो जाएगा।
Insertion.
आई मेरे पास पॉजिटिव चार्ज बना यहाँ पे और आई नेगेटिव बनेगा। अब मेरे पास और कुछ ऑप्शन है नहीं तो मैं बोलूंगा कि या तो यहाँ पे अटैक कर दे या यहाँ पे अटैक कर दे, लेकिन आई है तो मेरे पास मैं बोल सकता हूँ कि दोनों कार्बन पे मेरे पास क्या हो जाएगा, दोनों कार्बन पे मेरे पास क्या हो जाएगा, आई इधर लग जाएगा और आई ही इधर लग जाएगा। ठीक है, अब क्या दे रखा था कि कोई बेस दे रखा था आपको, हाइड्रोजन को अपस्टेट करवाना था आपको, हाइड्रोजन अपस्टेट करके इसको इधर मूव करवा के इसको आपको रिमूव करवाना था। ये जब रिमूव हो जाएगा तो मेरे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे ये वाला बन जाएगा। ठीक है, और वहां पे फिर आपको क्या दे रखा था, कोई रिड्यूसिंग एजेंट दे रखा था जो ओनली कार्बोनिल को रिड्यूस करे अपने पास, डबल बॉन्ड को नहीं करे, ओनली कार्बोनिल को करे। तो मेरे पास कौन सा ये वाला, इसको स्टार्टिंग मटेरियल लिखूं तो मेरे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे स्टार्टिंग मटेरियल बन जाएगा। तो आपको ये वाली तीन स्टेप पहले करनी थी और उसके बाद में ये वाला जनरेट हो जाएगा। जब जनरेट हो गया तो सभी को पता है कि आई को हटाना है और क्या क्या लगाना है अपने पास, ये वाला लगाना है। समझ आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? तो देखो Metal Based name reaction में फिर से मैं बोलता हूँ, यदि Metal Based name reaction दिख, Metal Based आपको कोई रिएक्शन दिख रही है तो उनमें आपको क्या एल्काइल हेलाइड, aryl halide ये वाले सबसे ज्यादा मिलेंगे, इन्हीं की बात करते हैं हम। तो यहाँ पे मेरे पास ये वाला बन गया, तो आप देख सकते हो डबल बॉन्ड के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे अपन को अटैच करवाना था। तो यदि आपको कोई आइडिया भी नहीं रहे Metal Based name reaction वाले में, तो आपको ये देखना है कि मेरे पास एल्काइल हेलाइड या aryl halide कहीं बन तो नहीं रहा ना कोई रिएक्शन करवाने से। यदि बन रहा है तो आपको बस उन दोनों को अटैच करना है। और अटैच यदि आपसे नहीं भी हो, ऐसे भी नहीं हो, तो आप क्या कर सकते हो, रेट्रो जा सकते हो। यदि रेट्रो बात करूँ तो मेरे पास मैं बोल सकता हूँ कि जो ये क्या है डबल बॉन्ड इधर, ये डबल बॉन्ड है इधर, तो मैं बोल सकता हूँ कि इसको मैं इधर से ब्रेक कर सकता हूँ।
या फिर मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे इसको ब्रेक कर दूँ तो यहाँ पे ये वाले हो सकता है। जब इसके यदि मैं रेट्रो की बात करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास स्टार्टिंग मटेरियल कुछ ये ऐसा भी हो सकता था, ओ एच इधर आए और मेरे पास जेड एन जेड एन के कॉम्प्लेक्स इधर रहे, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं जेड एन का कॉम्प्लेक्स कर दूँ तो ये वाला कार्बन अटैक करेगा और यहाँ पे कोई हेलोजन ग्रुप लगा दूँ, मान लो कि आई लगा दिया मैंने, और अपोजिट तो हमने हमारे पास स्टार्टिंग मटेरियल दे ही रखा है कि कौन सा वाला दूसरा ऑप्शन हो सकता है। तो आप ऐसा भी सोच सकते हो, प्रोडक्ट से भी सोच सकते हो। मेरे पास ओनली कुछ नहीं करना, आपको जहाँ डबल बॉन्ड दिख रहा है वहाँ से ब्रेक करके देख लो, या तो इधर से करके देख लो या इधर से करके देख लो। अब आपको लग रहा है कि यहाँ पे इस साइड वाला मेरे पास स्टार्टिंग मटेरियल हो सकता है, मतलब रिएक्शन में कैसे भी जनरेट करके, तो यहाँ पे आप ये वाला मतलब प्रोडक्ट तो आप पता लगा ही सकते हो कि कैसे वो बनने वाला है कैसे नहीं बनने वाला। जब मैं टेस्ट में दूँगा तो मैं दोनों ही रेट्रो वाला भी दूँगा और ये वाला भी दे दूँगा, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे हमें पता लगाना है। ठीक है, सही बात है,
यस।
ठीक है। अब मैं एक, एक क्वेश्चन और करवा देता हूँ आपसे, ताकि just wait one second. Video record हो रहा है या नहीं हो रहा?
हो रहा है सर।
हो रहा, ओके, तो सही है। यदि सेम चीज आपके पास, मान लो कि ये मेरे पास कॉम्प्लेक्स है, ये वाला ही कॉम्प्लेक्स है, प्लस मैंने क्या लिखा है यहाँ पे कि किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, यहाँ पे ए एन एच टी एस के साथ कर रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे एच है, ठीक है। तो सेम केस क्या हो जाएगा मेरे पास, इसके अंदर भी पी एच मतलब मेरे पास ये रहा, एन एच मेरे पास यहाँ पे क्या रह जाएगा, ये टी एस है इधर, यहाँ पे एन एच फॉर्म हो जाएगा, और मेरे पास यहाँ पे कौन सा वाला ग्रुप लग जाएगा, यहाँ पे हाइड्रोजन है और यहाँ पे मेरे पास बेंजाइल ग्रुप लग जाएगा, और सी एफ थ्री मेरे पास कहाँ पे, मेटा पोजीशन पे। अब देखो ये इतना था बना। अब आपको पता है फ्रेगमेंटेशन रिएक्शन नाम सुना है आपने, तो यहाँ पे तो ओनली मैंने एन टी एस ही लिया है, तो मेरे पास ये वाला फाइनल प्रोडक्ट बन गया। लेकिन फ्रेगमेंटेशन रिएक्शन में ध्यान रखना है, यहाँ पे एक और नाइट्रोजन रहता है, वो आपको फ्रेगमेंटेशन रिएक्शन पढ़ाई है मैंने? नहीं पढ़ाई। किसी ने पढ़ाई है आपको अभी तक? तो फ्रेगमेंटेशन रिएक्शन भी करवा सकते हैं इसके बाद में यहाँ पे। तो इसमें तो सेम एज लाइक मेरे पास कार्बोनिल पे अटैक करा था, वैसे ही मेरे पास यहाँ पे अटैक हो गया और फाइनल प्रोडक्ट बन गया मेरे पास। ठीक, हाँ एक और था मेरे पास, एक और क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है वो बहुत ही। इसके अंदर क्या है मेरे पास कि ये दे रखा है एम ई ओ दे रखा है और मेरे पास क्या दे रखा है यहाँ पे जेड एन और मेरे पास ओ पी दे रखा है, मतलब कोई मेटल है, कोई अदर मेटल ग्रुप लगा हुआ है मेरे पास यहाँ पे, ये फी फोर है, मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मिक्स हेलाइड में, सॉरी मिक्स मेटल ऑर्गेनो जिंक है, ठीक है। अब इसके अंदर आपसे पूछा जाए कि यदि ये इसके साथ रिएक्शन करता है, सी एल है, C double bond O C L है, ठीक है, रिएक्शन कहाँ जाएगी मेरे पास? और एक आपका ये तो मैं आपको बता देता हूँ, अब आपका होमवर्क क्या है वो भी बता देता हूँ मैं। सी एल इधर आ गया मेरे पास, सी डबल बॉन्ड ओ इधर आ जाएगा, क्यों अगर आ जाएगा, ये नेगेटिव यहाँ पे अटैक करेगा, ये इधर मूव करेगा, ये इधर मूव करेगा और यहाँ पे सी एल को निकाल देगा, तो मेरे पास फाइनल प्रोडक्ट ये बन जाएगा। होता नहीं है ऐसे, मतलब जैसे मैंने अटैक करवाया वैसे होता नहीं है, क्योंकि वहां तो हम क्या कर सकते हैं, Oxidative addition, reductive elimination, ये वाली इनकी बात करते हैं ना, तो हम ऐसे मैकेनिज्म नहीं लिख सकते, बट इन जनरल हम समझने के लिए मैं आपको ऐसे लिखवा रहा हूँ कि मेरे पास कुछ ये ऐसे वो हुआ होगा, मतलब ऐसे प्रोडक्ट फॉर्म हुआ होगा। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, आपको ओनली ये वाला होमवर्क के लिए है, आपको थोड़ा सोचना है। नेक्स्ट में मैं बता दूंगा, यहाँ पे ये ओ एम ई है मेरे पास यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे क्या रखना है आपको, जेड एन एक्स रखना है, ओनली जेड एन एक्स रखना है। सेम चीज देखना है कि मेरे पास C double bond C L वाले पे अटैक करेगा या C double bond O C L वाले पे अटैक करेगा। बात तो है दोनों में ही क्लोरीन लगा हुआ है मेरे पास, ठीक है, लेकिन अब इनमें से कौन सी वाली रिएक्शन होगी कौन सी नहीं होगी मेरे पास, ठीक है।